Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम पढ़ेंगे Class 4 की English workbook unit 5 don't be afraid of the dark. तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और अगर आपने अभी तक don't be afraid of the dark chapter नहीं पढ़ा है तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से निकाल के भी इसे पढ़ सकते हैं। तो चलिए बच्चों पढ़ना स्टार्ट करते हैं। अभी अपना Workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। तो देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है कि write two more rhyming words for the following words. तो यहाँ पे देखिए क्या करना है, आपको राइमिंग वर्ड लिखना है। दो तो यहाँ पे दिया गया है, दो आपको और लिखना है। तो जैसे कि यहाँ पे वन है, वन डन और सन फन। इसके बाद never, ever, forever, clever, fear, near, clear और टीयर। इसके बाद देखिए सीज, पीस, उसके बाद ये पीस, सीज, ठीक है, चीज़, ठीक है, इस तरह से आपको लिखना है। तो बना लेंगे इस तरह से, आप राइमिंग वर्ड लिख लेंगे। उसके बाद है यहाँ पे कि arrange the following words in alphabetical order as they would appear in a dictionary. अब देखिए यहाँ पे जो भी वर्ड यहाँ पे डिक्शनरी में यहाँ पे जो अपीयर हैं तो उन्हें आपको अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में आपको लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये सारे जो हैं वर्ड यहाँ पे दिए गए हैं। तो आप कैसे अरेंज करेंगे अल्फ़ाबेटिकल में, तो यहाँ देखिए यहाँ से स्टार्ट करेंगे अफ्रेड के बाद डार्क, उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, हर्ट्स, पीस, और उसके बाद है थाउट्स, और यहाँ पे है, अम, ट्रेवल, और यहाँ पे ट्रैवल्स और वर्ल्ड, ठीक है। तो इस तरह से आपको अरेंज करना है। और यहाँ पे है कि which word in the poem means the same as. तो देखिए कौन सा वर्ड जो है यहाँ पे पोएम में जो जिसका कि मीनिंग सेम हो। तो यहाँ देखिए अनप्लीजेंटली रफ, यानी कि जो रफ जो होता है, खुरखुरा होता है, तो उसे हम क्या कहेंगे, हर्स, यानी कि कठोर। तो ये जो है ना पोएम से ही लिया गया है, तो हम लिखेंगे हर्स। फॉर ऑल टाइम यानी कि हमेशा के लिए, तो क्या हो जाएगा forever. Emotion caused by danger और ट्रीट, यानी कि जो, अ, इमोशन जो होता है वो कारण होता है डेंजर और, अ, जो डर का जो ये होता है ना, खतरे और डर का एक इमोशन कारण होता है, तो उसे हम क्या कहेंगे, फियर। डिफ़िकल्टी और प्रॉब्लम, जो परेशानियां होती है तो उन्हें हम क्या कहेंगे, ट्रबल।
और यहाँ पे देखिए टू स्टॉप, स्टॉप इसको क्या कहेंगे, यानी रुकना, तो सीज यानी अंत। और देखिए अब्सेंस ऑफ वायलेंस, इसका क्या हो जाएगा, पीस। तो इस तरह से हम इसे हम लिखेंगे, यानी शांति, ठीक है। उसके बाद है अब यहाँ पे reading section. Read the given stanzas and answer the following questions. अब स्टेंजा पढ़ना है और उस पर आधारित क्वेश्चन का आंसर देना है। तो don't be afraid of the dark little one, यानी कि अंधेरे से मत डरो छोटे बच्चे। The earth must rest when the day is done. तो अर्थ जो है ना वो रेस्ट करती है जब, जब दिन ढल जाता है। The sun must be harsh but moonlight never. जो सन होता है ना वो कठोर हो सकता है, लेकिन जो मून लाइट होती है वो कभी नहीं। And those stars will be shining forever and ever. और जो स्टार होते हैं वो हमेशा चमकते रहेंगे, ठीक है। तो अब देखिए क्वेश्चन है कि what does the poet tell to the little one. तो पोएट जो है वो छोटे बच्चों से क्या कहते हैं, तो क्या कहते हैं, the poet tell don't be afraid of the dark little one. तो वो बोलते हैं छोटो बच-, छोटे बच्चों से कि अंधेरे से डरो मत। What does the earth do when the day is over. तो धरती क्या करती है जब दिन ढल जाता है, तो the earth must rest when the day is over. तो धरती आराम करती है जब दिन ढल जाता है। के बाद है क्वेश्चन कि how is sunlight different from moonlight. तो देखिए सनलाइट कैसे मूनलाइट से डिफरेंट है, तो the sunlight is harsh but moonlight is not harsh. तो सनलाइट जो होता है वो हर्ष होता है, कठोर, लेकिन मूनलाइट हर्ष नहीं होता है, वो कठोर नहीं होता है, वो स्मूथ होता है, शीतल होता है, ठंडा होता है, ठीक है। उसके बाद देखिए what do the stars do at night. तो स्टार्स जो है वो रात में क्या करते हैं, तो स्टार्स शाइन्स एट नाइट। तो स्टार्स जो है वो रात में चमकते हैं। तो इस तरह से बनाएंगे इसे। उसके बाद है फिर दूसरा स्टेंजा पढ़ेंगे, be friends with the night there is nothing to fear. तो देखिए रात के दोस्त बनो और अंधेरे से मत डरो, ठीक है। अंधेरे से डरने की कोई बात नहीं है। Just let your thoughts, just let your thoughts travel to friends far and near. और अपने थाट्स को जो है अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करो, यानी कि जो दूर के दोस्त हैं और नज़दीक के जो दोस्त हैं उनके बारे में सोचो। By day it does seem that our troubles won't cease. और देखिए दिन के समय में हमारे जो ट्रबल्स होते हैं, जो परेशानियां होती है वो ख़त्म नहीं होती। But at night, late at night the world is at peace. और देखिए जब रात होती है तो रात, देर रात जब हो, हो जाती है रात में, तो जब बिल्कुल दुनिया शांत हो जाती है, उस समय जो दुनिया होती है वर्ल्ड, वो शांत हो जाती है।
तो चलिए अब क्वेश्चन क्या है, name the poem and the poet. अब यहाँ इसमें पोएम का नाम बताना है और पोएट का नाम बताना है। तो पोएम का क्या नाम है, don't be afraid of the dark, और पोएट का नाम है रस्किन बॉन्ड। ठीक है, उसके बाद है what does the poet suggest us to do with the night. तो पोएट जो है वो क्या यानी सजेस्ट करना चाहते हैं हम लोगों को रात में क्या करने के लिए कहना चाहते हैं। तो the poet suggest us to be friends with the night. तो वो सजेस्ट करना चाहते हैं हम लोगों को कि रात के दोस्त बनो। ठीक है, उसके बाद देखिए about whom should we think at night. तो देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है कि about whom should we think at night, यानी कि हम लोगों को रात में किसके बारे में सोचना चाहिए। तो क्या लिखेंगे answer, we should think about friends far and near. हम लोगों को दूर और नज़दीक के फ्रेंड्स के बारे में सोचना चाहिए। When does it appear to us that our troubles are endless? तो देखिए इस लाइन में कहा जा रहा है कि हमें कब ऐसा लगता है कि हमारे ट्रबल्स कभी ख़त्म नहीं होते। तो आंसर लिखेंगे कि by day it appear to us that our troubles are endless. तो दिन के समय हमारे ट्रबल्स कभी ख़त्म नहीं होते। उसके बाद है कि from the given stanza choose opposite words for. अब देखिए स्टेंजा से आपको अपोजिट वर्ड आपको लिखना है। ठीक है, तो इनेमी, इनेमी का क्या हो जाएगा अपोजिट, फ्रेंड। इनेमी मीन्स दुश्मन और फ्रेंड मीन्स दोस्त, दोस्त होगा। ठीक है, वॉर मीन्स जो है युद्ध हो गया और पीस मीन्स शांति। और अब यहाँ पे है कि write similar sounding words for the given words. अब देखिए सिमिलर साउंडिंग वर्ड लिखना है। ठीक है, सिमिलर जो एकदम मतलब एक जैसा हो वो लिखना है। तो राइट, ठीक है, राइट है यहाँ पे W R I T E write, तो यहाँ पे R I G S T right. ठीक है, यानी कि सिमिलर हो, सुनने में बिल्कुल सेम हो लेकिन उसका मीनिंग अलग हो। और उसके बाद देखिए कोर्स, कोर्स है यहाँ पे और ये भी है C O U R S E course. उसके बाद चेक, तो यहाँ पे cheque C H E Q U E cheque. Fair F A I R fair. उसके बाद peace P I E C E peace. New तो K N E W new, यानी कि सिमिलर लिखना है आपको, सिमिलर साउंडिंग वर्ड, तो इस तरह से लिख लेंगे। और उसके बाद है अब यहाँ पे कि now complete the following sentences using the homophones, homophones given above. अब देखिए यहाँ पे आपको लिखना है, फॉलोइंग सेंटेंसेस लिखना है, कंप्लीट करना है। तो देखिए the teachers check our answer sheets, she gave him a cheque of ten thousand. ठीक है, उसके बाद देखिए सेकंड में है कि I write with my pen, this answer is right. तो देखिए यहाँ पे जो है ना आपको ऊपर में जो यहाँ पे आपका यहाँ जो सिमिलर साउंडिंग वर्ड्स यहाँ पे दिया गया है उसे यूज़ करके आपको यहाँ पे फिल करना है इसे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए चेक और चेक यहाँ पे यूज़ हुआ, राइट और राइट यहाँ पे यूज़ हुआ। उसके बाद देखिए India wants peace in the world, he only ate a piece of bread, ठीक है। He wears coarse clothes, the river has changed its course. उसके बाद I knew Mister Ranjan very well, I bought a new dress for the Christmas party. What is the railway, uh, railway fare from Poona to Patna? A cricket umpire has to be fair to both teams, ठीक है। तो इस तरह से आप इसे बना लेंगे। और उसके बाद यहाँ पे choose words from the box and, uh, combine them with the given words to form compound words, ठीक है, वर्ड्स। तो इस तरह से आपको क्या करना है, यहाँ पे दोनों को मिला के आपको, आपको बनाना है, न्यू वर्ड बनाना है, ठीक है। तो जैसे है कि यहाँ पे न्यूज़ प्लस पेपर, तो क्या बन जाएगा, न्यूज़ पेपर। टाइप प्लस राइटर यानी कि टाइप राइटर। होम वर्क, होमवर्क, और उसके बाद कप और board, cup board, time table, time table. बहुत ही इजी है ये, तो दोनों को ज्वाइन करके आप इसे आप एक न्यू वर्ड बना देंगे। और उसके बाद यहाँ पे with the help of the given clues write a letter to your uncle thanking him for your birthday gift. तो यहाँ पे आपको क्लू दिया गया है, क्लू आप ये देख के यानी कि आपको अंकल के पास आपको एक लेटर लिखना है कि बर्थडे गिफ्ट के लिए उन्हें thanks बोलना है। तो आप कैसे यहाँ पे देखिए 151 गांधीनगर गुड़गांव, my dear uncle, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है। और यहाँ आगे यहाँ पे क्या होगा तो आप यहाँ पढ़ेंगे thank you very much for the nice gift, it is really very good, this wrist watch will make me punctual, it will prove to be my real friend, this watch will always remind me that time is precious, I am very happy, I think God has sent the, I think God has sent the best uncle in this world to me. With best regards, your लविंगली, ठीक है। यहाँ जो नाम होगा आपका वो आप लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपका क्लू भी यहाँ पे दिया गया है, ये नीचे क्लू है तो क्लू देख के आपको यहाँ पे इसे भरना था, ठीक है। तो इस तरह से आप इसे बना लेंगे तो आपका चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा मेरा पढ़ाना, और अगर अच्छा लगा आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोस आपके पास समय से पहुंचती रहे। और अगर आपको कहीं भी समझने में प्रॉब्लम हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.